हेलो एप्रिवान कैसे हो आप सब आपको हमारे चैनल में बहुत सारा स्वागत है तो मैं एक नए वीडियो लेके फिर से आ गई हूं तो आज मैं बना रहे हूं डाल की दुलहन डाल पिठी और डाल पिठा ये तीनों नाम है इसका अब आप लोग क्या बोलते हो आप लोग के तरफ इसे क्या बोलते है मैं नहीं पता चोटे चोटे लोई बना के जो बनते हैं उसे वह बना रही हूं तो 32 बार वाले फरमूले में अच्छी तरह पेट भी भर जाए और डाइट भी हो जाए और बेट भी लूज उज़ा है उसलिए मैं एक अच्छा रेसिपी लेके चाइए और आज क्या हुआ है हम दोलों को आप लोग वीडियो में देख रहें होई हिच की आ रहा है तो हम लोग spreading था तो IPL देख रहें थे तो क्या हुआ जहाय का शौल मूरी बनाए तो जहर मुरी में कच्छा मिर्ची रखति घ्रीन चिली तो उन्हें भी कच्छा मिर्ची खाने से हीच्की आता है मुझे भी कच्छा मिर्टी खाने से हीच्की आता है तो पुरा वीडियो में देखिएATHAN छाजब्सकुन बोली, आप रहने दिजिए मैं एक हमें प्रोग में रिषुना किजिए तो, हल्ला करीते हैं, तुम तो बहुत जिद्धी हो, आपने से करना चाहती हु तो मैं एक हमें बना के ट्री करती हुं, और में ही बना लूँगी तो आप लोग में बने रही है और देखिए कितना अच्छा अच्छा डिजाइन बनारी हुमें और खाने में बहुत टेस्टी लगता है आप लोग के तरब भी बनता होगा आप लोग भी बनाते होगे इस सब बना लूँगी और उसके बाद कीचिन में जाओंगी बताओंगी केसे क्या बनता है तो आज व्लोग पुड़ा एंट तक देखिए गए सिम्पल डाइठे हेल्दी डाइठे आप लोग फोलो जरूर कीजिएगा आज इतना हीचकी आ रही थी मुझे हसी भी खूब आ रही थी हीचकी आ आके काम कर रहे थे हम लोग इतना हसी आ रहा था मदो लिए दोनो जन को एक साती हीचकी आ गया था झाल अब जितने हमने आटा का दाल पिठी बनाये हैं वह दाल में रख देंगे और इसको पूरा ट्वेंटी मिनिट्स पूरा दाल में पूरा खोलते हुए दाल में छोड़ देना ढखके उसके बाद इसे तरका लगाएंगे उसके बाद आलू का चोखा बनाएंगे और तो व्लोग में एंड तक बने रही है ज़रू बताएंगे आज का व्लोग कैसा लगा आप सबको पे तरका लगाने के लिए जीरा और सुखी मिर्ची का तरका दूंगी जिससे टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा किस किस को अच्छा लगता है जरूर बताईएगा दोस्तों कोमेंड कीजिएगा हेल्डी खाना है हेल्डी डाइठ है जब आप लोग बतीस बार वाले फोर्मूला फोलो करोगे तो यह सब सिंपल सिंपल डिस बना के खाईएगा जिससे फेट भी नहीं बढ़ेगा और आपका हेल्थ भी अच्छा हेल्थ भी ठीक रहेगा पेट भी भर जाएगा और आपका डाइट भी मिंटेन हो जाएगा तो यह वाला ज़रूर फोलो कीजिएगा